दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे JAYANTA MAHAPATRA की लिखी एक पोएम Hunger. पोएम की शुरुआत होती है इस लाइन से कि it was hard to believe the flesh was heavy on my back. Poet बोलते हैं कि शायद उन्होंने कोई बहुत ही भारी लगेज अपने बैक पर टांग रखा है, और it was hard to believe का मतलब है कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा, बहुत ही मुश्किल है विश्वास करना कि मेरे इतने स्ट्रांग सेक्सुअल डिजायर्स हैं कि मैं कैसे मरा जा रहा हूँ। अगली लाइन में हमें पता चलता है कि वो शायद किसी नाव में बैठे हैं। The fisherman said, उस मछुआरे ने मुझे कहा, will you have her. ये will you have her का मतलब है शायद ये किसी लड़की को उसे ऑफर कर रहा है। Carelessly trailing his nets and his nerves, इसका मतलब ये है कि वो मछुआरा बड़ा केयरलेसली अपने नेट को खींच रहा था। आगे पोएट बोलते हैं, as though his words sanctified the purpose with which he faced himself, I saw his white bones thrash his eyes. मतलब वो मछुआरा केयरलेस लग तो रहा था लेकिन केयरलेस था नहीं। उसकी नर्व्स खिंची हुई थी, उसकी वाइट बोन्स उसकी आंख में से थ्रैशिंग, मतलब कि वो शायद काफ़ी क्यूरियस था कि पोएट यानी कि राइटर जो अपने सेक्सुअल डिज़ायर्स के लिए यहाँ पर आया था वो उसे क्या जवाब देगा उसकी बात पर। जो उसने पूछा will you have her, तो इस बात पर क्या जवाब देगा वो। नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट बोलते हैं I followed him, यानी मैंने उस मछुआरे का पीछा किया, यानी उसके पीछे पीछे गया। अक्रॉस द स्प्रॉलिंग सैंड्स, मतलब वहाँ पर रेत ही रेत बिखरी हुई थी मिट्टी पर, मैं उसके पीछे पीछे गया। My mind thumping in the flesh's sling, मतलब उसके दिमाग में थम्पिंग यानी कि एक धक धक किसी कुछ महसूस हो रहा था उसको, दिमाग में भी धक धक हो रही थी। Hope lay perhaps in burning the house I lived in, इसका मतलब ये है कि शायद पोएट को यहाँ पर बहुत ही गिल्टी फील हो रहा था। वो कह रहा था कि मैं जो ये पाप करने जा रहा हूँ इसका बदला शायद ऐसे निकाला जाएगा कि मेरे घर में आग लग जाएगी। साइलेंस ग्रिप्ड माई स्लीव्स, इसका मतलब जो पोएट की साइलेंस थी वो उसको ग्रैब कर रही थी। His body clawed at the forth, his old nets had only dragged up from the sea. कहने का मतलब यह है कि वो जो फिशरमैन था जो इसको अपने साथ में लेकर आया था उसके हाथ में कुछ नहीं लगा था, मतलब वो मछलियाँ लेने गया था लेकिन सिर्फ समुद्र की वो जो फॉर्म होती है वो लेकर आया बस। अब थर्ड स्टैंजा में पोएट बोलते हैं in the flickering dark his hut open like a wound. Poet यहाँ पर उस मछुआरे की झोपड़ी में पहुंच चुका है।
कहने का मतलब।
उसको बोलता है कि उसकी झोपड़ी बिल्कुल डार्क थी, गरीबी के कारण उसकी झोपड़ी की हालत बहुत ही ख़राब थी, कंडीशन बहुत ही ख़राब थी। The wind was high, wind का मतलब है तूफान, यहाँ पर स्टॉर्म की बात की गई है। The wind was high and the days and nights before, कहने का मतलब पोएट के दिमाग में एक तूफान उठा हुआ है जो थम नहीं रहा है।
Palm fronds stretched my skin. कहने का मतलब जब वो एंटर कर रहे थे उस घर में, उस छोटे सी झोपड़ी में, तो पाम के जो पत्ते थे वो उसकी स्किन पर लग रहे थे, जैसे वो रोक रहे हों उसे अंदर जाने से। आगे बोलते हैं इनसाइड द शैक. शैक का मतलब होता है झोपड़ी। उस झोपड़ी के अंदर एन ऑयल लैम्प, वहाँ पर एक ऑयल लैम्प था। Splat the hours bunch to those walls. Over and over the sickly soot cross the space of my mind. मतलब उस झोपड़ी के अंदर एक ऑयल लैम्प जल रहा था जो कि दीवार से चिपका हुआ था और जो धुआं था वो बाहर की तरफ जा रहा था और ऐसा लग रहा था जैसे टाइम उस झोपड़ी के अंदर रुक सा गया हो। ना तो दिन थी ना रात थी, और उस लैंप से जो स्मोक आ रही थी वो उसके दिमाग में भर रही थी। वो उस वक्त खुद को बहुत ही हेल्पलेस सा फील कर रहा था। अब चलते हैं स्टेंजा फोर की तरफ। वो फिशरमैन पोएट को अंदर झोपड़ी में ले गया और अंदर जाके बोलता है, I heard him से, मैंने सुना कि वो बोलता है, फिशरमैन बोलता है, माय डॉटर, ये मेरी बेटी है, जस्ट टर्न फिफ्टीन, अभी अभी पंद्रह साल की हुई है। फील हर, पोएट को बोलता है कि feel her, I will be back soon, जल्दी ही लौट आऊँगा। Your bus leaves at nine, तुम्हारी बस का नौ बजे का टाइम है, तो नौ बजे तक तुम्हारे पास टाइम है। The sky fell on me, मेरे ऊपर तो जैसे आसमान ही टूट पड़ा कि एक फिशरमैन, एक आदमी अपनी बेटी को उसे ऑफर कर रहा था कि नौ बजे तक का तुम्हारे पास टाइम है। आगे पोएट लड़की का डिस्क्रिप्शन देता है कि वो लड़की लंबी थी, लीन थी, long and lean, her ears were cold as rubber, शायद उसको कुपोषण सा हो गया था गरीबी के कारण, भूख के कारण। She open her wormy legs wide, उसने अपने पैर खोल लिए। मैंने वहाँ पर अपनी भूख को महसूस किया जो मुझे यहाँ तक खींच लाई थी। एंड द अदर वन, और दूसरी भूख, the fish slithering turning inside, और एक उस लड़की की पेट की भूख थी जो उससे ये सब करवा रही थी। उम्मीद करता हूँ ये पोएम आपको समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।